हाई नमस्का वेलकम टू माई योट्यूब चैनल आम दिपक कुमा वेलकमिंग यूट्यूब चैनल और ये वीडियो है डियलेफ के न्यू अपकमिंग प्रोजेक्ट के बारे में क्या डिटेल्स है इसकी कहां इसकी साइट है आपको क्यों खरीदना चाहिए ये सारी चीजे म आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं तो इस वीडियो को एंड तक आप जरूर देखना तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप फर्स टाम मेरे इस चैनल पर आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें, so that जो भी latest update आती रहेगी DLF के बारे में या इसी तरह के luxury project के बारे में, वो मैं आपको देता रहा हूँ और आपको उसकी notification मिलती रहे, this project is coming at the intersection of sector 76 and 77 of kurgaon, sector 76 जो है वो right hand side में है more than 100 acres of land bank DLF कहीं वहाँ पर है, और 77 उसके left hand side में जो है वहाँ पर भी तक्रीबन 26-27 एकर DLF का land bank है जहां पर यह project आने वाला है this is the corner plot, two side open, जैसा आप इस छोटे से video clip में आप देख रहे हो यह already leveling का काम हो चुका है और यह 60 meter की जो road है पहले से बने रहे हैं and this another 24 meter of the road is going to be constructed out, तो total is 84 meter का road होगा जहां से इसकी entry होगी, जो इसके साथ वाली जो road जाती है वो सीधी निकलती है आपको sector 79 पे, जहां M3M के projects आई थे, maps को already वहाँ लोग रह रहे हैं, maps को के अंदर गोदरिश के projects है, लोग वहाँ रह रहे हैं, एक दो और भी SSA project हैं, जहां पे लोग रह रहे हैं और कुछ नए launches हुए हैं, तो ये road सीधी की सीधी वहीं चली जाती है, ये जो particular road है, वो सीधी की सीधी निकलती है, हयात रेजिंसी पे, जो की toll के जस्ट बाद, जो हयात रेजिंसी hotel है वहाँ पे जाकर ये road end होती है आने वाले time में toll हटने वाला है expressway start होने वाला है तो हर तरह से आप commute कर सकते हो इस location से अगर आपको highway से होते हुए जैपूर के ओर जाना हो, मानेसर के ओर जाना हो तो ये काफी convenient location है अगर आपको extension road, golf course road के तरफ जाना हो तो हर तरह से ये काफी अच्छे approachable location पे है इस project की details क्या है वो अब मैं आपको बताता हूँ तक्रिवन 26 से 27 से कड़ के अंदर कुछ mid rises के अंदर आने वाले हैं जो अभी तक information थी और जो latest information ये अभी आई है कि इसके अंदर दो iconic towers आने वाले हैं जी हाँ दो iconic tower G plus 32 structure के और हर floor पे दो-दो apartments होगे यानि की total 64 apartments in each tower so 128 will be the high rise and the rest जो भी रहेगे 800 में से वो आपके mid rise होँगे normally जो north indians होते हैं northeast के लोग होते हैं उनको middle या low floor ही जादा पसंद आता है इसे वज़े से पूरी के पूरी दिल्ली अगर आप देखो तो maximum जो density है वो low rise की है even हमारे पाद जो demand भी आते है high rise के अंदर में भी तो लोग 10 floor से उपर तक जाना जल्दी नहीं चाहते हैं जो new blood है जो new generation के लोग है वो जरूर उपर जाना चाहते हैं spent houses भी लेना चाहते हैं तो उसकी भी demand है but maximum जो demand है वो आपको 10-12 floor तक आई है तो mid-ride जो ये लेकर आ रहे हैं वो G plus 8, G plus 10 का लेकर आ रहे हैं बागे जो high rise रहेगा वो G plus 32 रहेगा तो this will be your choice you have to go on the higher floor और you have to go in these middle flows जो आपके आएंगे इन सब में अगर आपको अपना option opt करना है तो क्योंकि बिना आपके permission के बिना आपके preference के आपको allotment नहीं होगी that you have to choose since you are the buyer और इसमें क्यों खरीदना चाहे उसके पीछे 3-4 reasons है एक तो इसकी low density जो मैंने आपको बताई पूरे गुरगावा में Camelias के अलावा मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा प्रोजेक्ट है जहाँ पे इतनी low density है Camelias का मैंने जो सुना साथ 25-28 family per acre है तो यहाँ पे अगर आप calculate करते हो तो it is just 29-30 family per acre क्योंकि 26-27 एकर में सिप 800 apartment क्या ही होते है maximum lavish greenries के अंदर होगी water fountain होगे जो भी एक ultra luxury project के अंदर में amenities होते हैं वो सारी कुछ आपको इसके अंदर मिलने वाली है next reason है you are getting your house at the foothills of Aravali क्योंकि यह जो road जाता है sector 79 की ओर वो एकदम से Aravali को touch करता है तो आपकी balcony से हमेशा आपको Aravali का view आता रहेगा third reason यह है कि जैसे DLF Arbor भी का था 26 second में सिफ 1137 apartment थे सिफ 5 तावर थे low density की वज़े से और 377 उसकी low loading की वज़े से सिफ 25 या 28% के आसपास की loading Arbor के अंदर थी maximum carpet area लोगों को उसके अंदर मिला है the same way here you will be getting the low density apartment with the low loading यानि कि अगर 3500 square feet का आपका unit है तो तक्रीबन 2700-2800 square feet के आसपास आपको carpet area मिलता है जो एक अच्छा खासा 4BHK apartment के layout को बनाने के लिए काफी favorable है तो आपको यहाँ 4BHK plus 7 quarter मिलता है अंदर 3500 square feet जो आने वाला है tentative pricing जो है वही 15-16,000 के आसपास का है उसके ओपर कुछ inaugurals भी रहेंगे जैसा Arbor के time में भी मिला था तो आपको काफी अच्छे price में एक loaded apartment मिलता है so this is a must buy for you सारे reasons जो है वो double tick होते हैं या आप investor हो या फिर आपके लिए ये dream house हो सब को fulfill करने के लिए this is the best project और DLF है तो आप खुद में समझ सकते हो उसको ना कोई आज तक beat कर पाया है ना आगे करेगा क्योंकि हर बार कुछ और नया लेकर आता और कुछ बेटर लेकर आता है जितने में DLF के projects हैं luxury में अगर आप देखो तो DLF ही जो है उसको copy कर पाया या DLF ही है उसको off-bit कर पाया otherwise कोई भी builder नहीं कर पाया है तो this is the golden opportunity for you क्योंकि इसके अंदर booking start होने वाली है August end या September से आपको allotments मिलने वाले है इसके लिए क्या process है कैसे क्या करना है उसके लिए बस आपको एक काम करना है वो ये है जो number आपको दिख रहा है उसके मुझे call करना है या message करना है ताकि मैं आपको पूरा process समझा सकूँ कैसे क्या आपको allotment मिलेगी और आपका preference कैसे आपको मिलेगा अभी पूरी की पूरी bull run हो रखी है residential market में जैसा आप जानते हो दो से तीन दिन के अंदर-अंदर सारे projects बिख जा रहे है तो ये सिफ 800 apartment सिफ 800 allotment होनी है 1137 apartment arbor में थे तो 6000 के आसपास के checks उठे थे तो ये तो सिफ 800 apartment है इसमें कितने checks उठेंगे कितनी मारा मारी होगी आप खुद में समझ सकते हो बोलने की तो जरूरत है नहीं तो without delay आप मुझे call करें और जैसी जैसे update आती रहेगी मैं अपने videos के थूँ आपको बताता जाओं का उसके लिए channel subscribe करें और information में phone पे आपको बताता जाओं शेयर करता जाओं उसके लिए आप मुझे call करें जो कि मैंने भी आपको बताया था यह जो number दिखा आपको video screen पे so this was all related to this ultra luxury project coming at sector 77 गुर्गाओं बहुत शांदार location है बहुत शांदार project बन कर आने वाला है ऐसा नहों कि आरबर के जैसा ही आपको यह opportunity मिस हो जाए so don't delay call me thanks a lot for your valuable time keep watching keep loving have a great day ahead